एक गाँव में मोती नाम की एक प्यारी और चालाक बिल्ली रहती थी। वह सफेद और भूरे रंग की थी और उसकी आँखें चमकदार हरी थीं। मोती पूरे गाँव में अपनी फुर्ती और चालाकी के लिए मशहूर थी। वह चुपके से चूहे पकड़ने में माहिर थी और गाँव के लोग उसे अपने घरों में बुलाते थे ताकि वह चूहों से उनका घर बचा सके। गाँव में एक बड़ा गोदाम था जहाँ बहुत सारा अनाज रखा जाता था। उस गोदाम में बहुत सारे चूहे हो गए थे जो अनाज को कुतर रहे थे और गाँव वालों के लिए परेशानी का कारण बन रहे थे। गाँव के मुखिया ने मोती को बुलाया और कहा, मोती, तुम हमारी आखिरी उम्मीद हो। अगर तुम इन चूहों से छुटकारा दिला दोगी तो हम तुम्हें बहुत इनाम देंगे। मोती ने मुस्कराते हुए कहा, मुखिया जी, आप चिंता मत कीजिए, मैं जल्द ही इस समस्या का हल निकाल दूंगी। इसके बाद वह गोदाम में चली गई और वहां चुपचाप हर कोने का जायजा लेने लगी। लेकिन जब मोती गोदाम में पहुंची तो उसने देखा कि चूहे बहुत चालाक थे। वे कभी एक जगह पर टिकते नहीं थे और बहुत तेजी से इधर-उधर भागते थे। मोती ने सोचा, अगर मैं सीधा इनका पीछा करूंगी तो ये मुझे पकड़ने नहीं देंगे। मुझे अपनी चालाकी से काम लेना होगा। मोती ने एक योजना बनाई। वह कुछ दिनों तक चूहों का ध्यान भटकाने के लिए गोदाम के अलग अलग हिस्सों में चुपचाप बैठी रहती थी ताकि चूहे यह सोचने लगे कि मोती अब कोई खतरा नहीं है। धीरे धीरे चूहे बेफिक्र होकर बाहर आने लगे और खुलेआम गोदाम में घूमा करने लगे। एक रात जब चूहे पूरे गोदाम में फैले हुए थे, मोती ने अचानक एक तेज छलांग लगाई और एक चूहे को पकड़ लिया। चूहे ने डर के मारे बाकी चूहों को आगाम किया, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। मोती ने अपनी चालाकी से एक एक करके चूहों को पकड़ना शुरू किया। चूहे अब डर गए और गोदाम से भागने की कोशिश करने लगे, लेकिन मोती ने गोदाम के दरवाजे के पास छिपकर बैठी थी और जैसे ही चूहे बाहर जाने की कोशिश करते, वह उन्हें पकड़ लेती। कुछ ही दिनों में मोती ने सभी चूहों से गोदाम को मुक्त कर दिया। गांव के लोग बहुत खुश हुए और मोती की तारीफ करने लगे। मुखिया ने उसे बहुत सारा दूध और मछली इनाम में दी। मोती ने सभी को यह सिखाया कि केवल ताकत से ही नहीं, बल्कि होशियारी और धैर्य से भी बड़ी से बड़ी समस्या का हल निकाला जा सकता है। इस कहानी से यह सीख मिलती है कि समस्याओं का समाधान पाने के लिए हमें धैर्य और चालाकी से काम लेना चाहिए और सही समय पर सही कदम उठाने से ही हम सफलता प्राप्त कर सकते हैं।